नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Exam Drishti के यूट्यूब चैनल पर। Exam Drishti लेकर आया है आपके लिए UPSC UPPSC mains 2023-24 के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोग्राम। दोस्तों, ये प्रोग्राम देगा आपके उत्तर लेखन को एक नई दिशा, एक नई धार। तो दोस्तों, ये प्रोग्राम हमारा होने वाला है केवल 100 दिनों का और सबसे बड़ी विशेषता इस प्रोग्राम की ये है कि हमने आपके संपूर्ण सिलेबस यानी G S one, G S two, G S three, G S four के पेपर को बांटा है 500 टॉपिक्स में और उन 500 टॉपिक्स को हमने दिया है क्वेश्चन का रूप। आपको केवल पाँच क्वेश्चन हल करने हैं प्रतिदिन, जिसका इवेल्युएशन हम करेंगे। हम बताएँगे आपको कि कैसे एक अच्छी प्रस्तावना लिखनी है, कैसे प्रस्तावना में हिटिंग लाइंस देनी है, कैसे आप उत्तर के मुख्य भाग को प्रदर्शित करेंगे और कैसे एक आशावादी निष्कर्ष देंगे। तो दोस्तों, हम आपकी जो कॉपी होगी उसका इवेल्युएशन कराएँगे अपने अनुभवी शिक्षकों द्वारा, जो जिन्होंने कम से कम मेंस दिया हो, जिन्होंने कम से कम इंटरव्यू दिया हो। और आपको इस प्रोग्राम से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो ये हमारा नंबर दिया हुआ है, आप इस पे संपर्क कर सकते हैं। और हमारे किस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को जो है जाइए, वहाँ पे एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए। वहाँ पे जो है आपको कोर्स का ऑप्शन मिलेगा। कोर्स के ऑप्शन को जब आप टच करेंगे तो वहाँ पे ये कोर्स अवेलेबल होगा। दोस्तों, ये हमारे मेंस का कार्यक्रम है, हमारे मेंस का प्रोग्राम है। क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो, हम चाहते हैं कि आप अधिकारी बने। तो दोस्तों, हम ये प्रोग्राम लेकर क्यों आए हैं, सबसे बड़ी बात ये क्यों? क्योंकि आपने देखा होगा कि कोई भी प्रोग्राम हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, वो आयोग का कोई भी एग्ज़ाम हो, वो तीन पार्ट में डिवाइड होता है। पहला होता है आपका प्रीलिम्स, दूसरा होता है मेंस और तीसरा होता है इंटरव्यू। तो दोस्तों, प्रीलिम्स जो आपका होता है वो केवल होता है एक गेटवे, एक चेक पॉइंट, जहाँ से आप प्रवेश करते हो किसमें, मेंस के लिए। केवल ये बताता है कि आप योग्य हो, आप योग्य हो। और जब आप मेंस दोगे, यानी कि आपका जब UPSC का मेंस होगा जो आपके 1750 नंबर का होगा, और जो आपका यूपीपीएससी का मेंस होगा वो आपके 1500 नंबर का होगा, और ये इसमें इंटरव्यू इंक्लूडेड होगा 275 नंबर का, और इसमें इंटरव्यू इंक्लूडेड होगा 100 नंबर का। तो मेंस ही आपकी वो सीढ़ी है या मेंस ही आपका वो प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको उम्मीदवारी क्या करनी है, प्रदर्शित करनी है आपको, जहाँ पे आपको बताना है आयोग को कि हम ही वो कैंडिडेट हैं जो आपके इस पोस्ट के लिए उपयुक्त है। तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि upsc में 50% लिखने वाला बंदा, 50% अंक पाने वाला बंदा वो टॉप 10, टॉप 50, टॉप 100 में रहता है। आप सोचो कि इसका कितना बड़ा महत्व है। आपने बहुत सारी पढ़ाई कर ली, आपने बहुत सारा जमा कर लिया अपने दिमाग में, बहुत सारी पुस्तकें पढ़ ली, क्वालिटेटिव स्टडी कर ली, क्वांटिटेटिव स्टडी कर ली, सब तरीके की स्टडी कर ली। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें सब आता रहता है लेकिन हम उसको शब्दों के रूप में पिरो नहीं पाते हैं। उसी लिए हम लेकर आए हैं अपना कार्यक्रम कि आप अपने शब्दों को, अपने विचारों को कैसे जो है ए फोर साइज पेपर पे लिखेंगे। ए फोर साइज पेपर जो आपको मेंस के एग्जामिनेशन में मिलने वाला है, जो आप मेंस लिखोगे तब आप खुद नहीं बोलोगे, आपके शब्द बात करेंगे एग्जामिनर से, आपकी मौलिकता दिखाएगी, आपकी बुद्धिमत्ता दिखाएगी कि आप कितने बौद्धिक हैं, आप उस पोस्ट के लिए उपयुक्त हैं कि नहीं। इसी कारण जो है हम लेकर आए हैं ये प्रोग्राम कि आप अपने शब्दों के चयन को, आप अपने मौलिकता यानी कि उत्तर कैसे प्रदर्शित करते हो उसको कैसे निखारें, कैसे जो है हम एक संस्कृत निष्ठ जो है शब्दों का प्रयोग करें, कैसे जो है एक अच्छा उत्तर लिखें कि एग्जामिनर कहे कि नहीं बस यही बंदा है या यही वो व्यक्ति है जो इस पोस्ट के लिए उपयुक्त है। तो दोस्तों 1750 जो नंबर होता है upsc के मेंस में, आपने देखा होगा जो टॉपर्स होते हैं उनका कोई 804 किसी के नंबर हैं, किसी के 902 नंबर हैं, किसी के 809 नंबर हैं। इतना नंबर पाते हैं और बताइए बाकी के नंबर कहाँ गए? क्या टॉपर्स अच्छा नहीं लिखते? सोचने वाली बात है। जब टॉपर्स 50% तक नंबर गेन कर रहे हैं, आज तक के upsc के इतिहास में सबसे ज़्यादा नंबर पाने वाला लड़का जो जिसने 55% नंबर पाए मेंस में, 55%, सोचिए 45% कहाँ गए? क्या 45% के लिए वो योग्य नहीं था? तो upsc ने अपना मानक कैसे रखा है, मैं अपनी जैसे हर क्लास में आपको बताता हूँ कि जो upsc है नेशनल लेवल पे, जो यूपीपीएससी है वो राज्य के स्तर पे एक बहुत ही बड़ा कैनवस है, बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है। वहाँ पे आप इंटरमीडिएट जैसे, हाई स्कूल जैसे या ग्रेजुएशन जैसे उत्तर नहीं लिख सकते। तो दोस्तों इसी को सुधारने के लिए, आपके कंटेंट को इनरिच करने के लिए कि आप अपने शब्दों का प्रयोग किस भाषा में करेंगे या किस वे में करेंगे, कौन से शब्दों का चयन कैसे करना है, आपके प्रस्तावना से आपकी मेन बॉडी लिंक हो रही है कि नहीं आंसर की, आपकी जो, आपका जो निष्कर्ष है वो आशावादी है कि नहीं, आपका पूरा उत्तर वो फ्यूचरिस्टिक है कि नहीं, हम ये बताएँगे आपको कैसे करना है। अब दोस्तों फिर जैसे कि 50% नंबर पाते हैं बच्चे, फिर क्या कमी रह गई कि हमें 50% नंबर नहीं मिलते हैं? कोई साठ, सेवन, सिक्सटी परसेंट या सेवेंटी परसेंट नंबर बच्चा क्यों नहीं पाता है? क्योंकि हम गलतियां करते हैं कहाँ पे? लेखन में। हम अपने विचारों की अभिव्यक्ति उस ए फोर साइज़ पेपर पे नहीं कर पाते हैं। ए फोर साइज़ पेपर वो पेपर होगा आपके सामने जिस पे आप अपनी मौलिकता को उकेरेंगे, अपनी मौलिकता को शब्दों में पिरोएंगे और वही शब्द जो है आपके एग्जामिनर से करेंगे बात कि हम जो है वही कैंडिडेट हैं जो इस पोस्ट के लिए बने हैं। तो दोस्तों, इसीलिए हम ये प्रोग्राम लेकर आए हैं कि आप अपने मेंस के उत्तर लेखन में कोई गलती ना करें, कोई जो है त्रुटि ना करें। आप अपने शब्दों के चयन के स्तर को बढ़ाइए, संस्कृत शब्दों का प्रयोग करिए, अपने उत्तर को फ्यूचरिस्टिक बनाइए, अपने जो निष्कर्ष है उसको आशावादी कैसे बनाएं, ये सब डिस्कशन करेंगे हम उसमें। और आपकी जो मेंस answer writing की कॉपी होगी वो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स वो आपके सामने होगी, हमारे जो विशेषज्ञ या अनुभवी टीचर्स हैं उनके द्वारा चेक करके कि आपने गलतियां कहाँ की, आपको यहाँ पे मैप देना था तो आपने नहीं दिया, आपको यहाँ पे पैराग्राफिक वे में आपको प्रेजेंट करना था अपना आंसर वो नहीं किया, सारी गलतियाँ बताएंगे। दोस्तों डरो नहीं। देखिए, जब कभी भी हम लिखते हैं तो पहली बार में कोई अच्छा आंसर नहीं लिखता है। लिखना एक कला है, ये एक प्रोसेस है, प्रक्रिया है। जब तक इसको हम एक अभ्यास का रूप नहीं देंगे, नियमित हम इसको शुरू नहीं करेंगे, प्रारंभ नहीं करेंगे, तब तक हम कभी भी एक अच्छा आंसर नहीं लिख सकते। दोस्तों, एक अच्छा उत्तर लिखने के लिए कम से कम आपको तीन से चार महीने चाहिए ही चाहिए, तभी आप एक अच्छा उत्तर लिख सकते हो। आपके पास शब्दों का बहुत बड़ा भंडार है, लेकिन आप उकेर नहीं पाते हो या उतार नहीं पाते हो शब्दों के रूप में या फिर कोई उत्तर के रूप में। बहुत सारी जानकारियाँ होती हैं, आप उस जानकारी को एक तारतम्य रूप से आप उसको दिखा नहीं पाते हो। तो वो चीज़ें हम बताएंगे आपको अपने इस प्रोग्राम में, वो चीज़ें हम सिखाएंगे आपको अपने इस प्रोग्राम में, क्योंकि जो विश्लेषण होगा हमारा वो बहुत ही अलग होने वाला है, बहुत ही यूनिक वे में होने वाला है। सारे अप्रोच को हम क्या करेंगे, हम उसमें जो है पिरोने की कोशिश करेंगे, हम बताने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो जुड़िए हमारे इस प्रोग्राम से। आपकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई हुई है। और दोस्तों, ये प्रोग्राम जो हमारा है वो आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई, दी हुई है। आप एप्लीकेशन डाउनलोड करिए। आपको कोई अलग जानकारी चाहिए या इससे संबंधित कोई और जानकारी चाहिए तो आप जो है, जो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है आप उस पर जा सकते हैं।
आप उस पर जा सकते हैं, आप उस पर देख सकते हैं कि ये हमारा नंबर है, आप इस पर संपर्क करिए। और दोस्तों हमारा जो ये कोर्स है वो केवल होने वाला है कितना, पंद्रह हज़ार का। तो दोस्तों आपके लिए एक सुनहरा अवसर यह भी है कि अगर आप हमारा ये कोर्स ज्वाइन करते हैं और अगर उपयोग करते हैं किसका, ई डी फिफ्टी का, ये हमारा कोड है ई डी फिफ्टी। अगर कोड आप यूज़ करते हैं एडमिशन के टाइम तो आपकी फ़ीस जो है पचास परसेंट तक कम हो जाएगी। दोस्तों आपके पास है सुनहरा अवसर और ये सबसे उपयुक्त समय है answer writing का, क्योंकि जनवरी से आप मतलब कि answer writing ड्रॉप कर दोगे, आप टोटली डेडिकेटेड हो जाओगे प्रीलिम्स के लिए। तो ये सबसे उपयुक्त समय है answer writing का। आप जुड़िए हमारे साथ, अनुभव कीजिए उस चीज़ को कि कैसे एक अनुभवी शिक्षकों द्वारा विश्लेषण किया जाता है, कैसे एक अनुभवी शिक्षकों द्वारा आपकी कॉपी चेक की जाती है, कैसे बताई जाएंगी आपकी वो गलतियां जो आम तौर पे आप खुद पहचान नहीं पाते हैं। ठीक है दोस्तों, और हम जो है आपको देने वाले हैं एक दिन का डेमो कि कैसे आपके उत्तर को लिखना है, कैसे जो है आपके आ, आंसर का इवेल्युएशन किया जाएगा, कैसे हम डिस्क्राइब करेंगे, कैसे हम जो है उसका डिटेल डिस्कशन करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो देर ना करिए, जुड़िए हमारे साथ। जैसे मैंने कि आपको पहले ही बताया है कि लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दी गई हुई है, एप्लीकेशन डाउनलोड करिए। डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन को जब भी ओपन करेंगे तो कोर्स का ऑप्शन आएगा, कोर्स पे आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे ये कोर्स अवेलेबल होगा, आप उस पे कोर्स पे कोर्स पे जाके उसको परचेज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतनी जानकारी इस प्रोग्राम के लिए। जुड़िए हमारे साथ। नमस्कार।